आपके पास samsung galaxy M55 है, A55 है या कोई और फ़ोन है, तो यहाँ पे आप auto call recording कैसे कर सकते हैं अपने फ़ोन में। तो इसके लिए आप यहाँ पे डायलर पे जाएंगे और यहाँ पे मैनुअली कोई नंबर आपको रिकॉर्ड करना है तो आप ऐसे करके डायल कर लेंगे। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे रिकॉर्डिंग आपकी स्टार्ट हो गई है। रिकॉर्डिंग यहाँ से स्टार्ट होगी, सॉरी रिकॉर्डिंग यहाँ पे स्टार्ट हो गई है। ये होता है मैनुअल रिकॉर्ड करना और यहीं से आप रिकॉर्डिंग को टर्न ऑफ कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गई मैनुअल बात। तो अब हम ऑटो कॉल रिकॉर्ड करेंगे। तो इसके लिए आप यहाँ पे 3 डॉट पे जाएंगे, सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे रिकॉर्ड कॉल्स के ऑप्शन पे जाना है आपको और सबसे ऊपर ऑप्शन आता है नोटिफिकेशन का, show notification after recording. Recording के बाद जो आता है ना your recording और फिर रिमूव हो जाता है नोटिफिकेशन, वो चीज़ है। नोटिफिकेशन नहीं चाहिए तो बंद कर सकते हैं इसको आप, लेकिन मैं इसको ऑन रहने दूंगी। ऑटो रिकॉर्ड कॉल्स का एक ऑप्शन आता है, इसको आप यहाँ से ऑन कर देंगे। तो सबसे ऊपर ऑप्शन मिल जाता है ऑल कॉल्स का। अगर आप सारी की सारी कॉल रिकॉर्ड करना चाहते हैं, save number, unknown number, incoming outgoing, तो सारी की सारी कॉल रिकॉर्ड होगी। और अगर आप चाहते हैं कि जो नंबर आपके फ़ोन में कॉन्टैक्ट लिस्ट में सेव नहीं है उनकी कॉल रिकॉर्ड हो, तो आप इस पर क्लिक कर लेंगे। और दूसरा होता है ऑप्शन स्पेसिफिक नंबर, यानी कि स्पेशल नंबर कोई रिकॉर्ड करना चाहते हैं आप एक दो पर्सन के, तो यहाँ पे ना आप इसको सेलेक्ट कर लेंगे और इस पर क्लिक कर लेंगे। आपके रीसेंट कॉल में से भी अगर कोई इनकमिंग कॉल वगैरह आ रखी है तो उसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो उस पर्सन की रिकॉर्ड होगी कॉल्स। अगर कॉन्टैक्ट पे जाते हैं तो जो आपके फ़ोन में कॉन्टैक्ट लिस्ट वगैरह सेव है इनको भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। कोई भी ऐसे करके मैंने सेलेक्ट कर लिया। जैसे कि यहाँ 2-3 कॉन्टैक्ट्स आ गए, इनकी कॉल्स रिकॉर्ड होंगी जब भी आप कॉल करोगे तो। आप ग्रुप में से भी ले सकते हैं अगर ग्रुप में है तो। इसके बाद बैक कर लेंगे। अच्छा, कोई नंबर हटाना है तो यहाँ पे माइनस पे क्लिक कर देंगे तो वो हट जाएगा नंबर, उसकी कॉल रिकॉर्ड नहीं होगी। इसके बाद बैक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे रिकॉर्डेड कॉल्स देखने को मिल जाएंगी। जो भी आपने कॉल रिकॉर्डिंग कर रखी होगी वो आप सुन सकते हैं यहाँ से। और यहाँ पे क्लिक करके आप कोई पुरानी कॉल रिकॉर्डिंग डिलीट कर सकते हैं। इस पर क्लिक करते ही सारी की सारी कॉल रिकॉर्ड जो कर रखी है वो डिलीट हो जाती है। इसके बाद बैक कर लेंगे। इतनी सेटिंग करने के बाद हम यहाँ पे अब नंबर डायल करेंगे जो हमने ऐड ऑन किया था उसको देख लेंगे। तो देख सकते हैं कॉल रिकॉर्डिंग यहाँ पे आपकी स्टार्ट हो गई है। ठीक है, और टर्न ऑफ करने के लिए आप मैनुअली टर्न ऑफ यहाँ से कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे जब भी आप इस पर्सन को कॉल करोगे या फिर इसकी कॉल आएगी तो ये रिकॉर्ड होगा। ठीक है, अब कॉल रिकॉर्डिंग सुनने के लिए आप स्क्रॉल करके यहाँ पे चले जाएंगे अपने फाइल मैनेजर में।
My files, और यहाँ पे ऑडियो के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। ऑडियो में देख सकते हैं यहाँ पे क्लिक करके प्ले कर लेंगे। तो यहाँ से आप कॉल रिकॉर्डिंग को सुन सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। ठीक है, अब कॉल रिकॉर्डिंग टर्न ऑफ करना है यहाँ पे, तो आप जाएंगे सेटिंग पे, रिकॉर्ड कॉल्स पे जाएंगे और यहाँ पे आप क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पे अगर कोई स्पेशल नंबर हटाना है, रिकॉर्डिंग नहीं करनी है, तो ऐसे करके माइनस पे क्लिक करके हटा लेंगे। नंबर हटा दिए मैंने, और बाय डिफ़ॉल्ट ये किसी भी ऑप्शन पे सिलेक्टेड है, बस आपको ये ऑप्शन बंद कर देना है और बैक कर लेंगे तो कोई भी कॉल ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड नहीं होगी जब तक आप खुद नहीं चाहेंगे तब तक। और इसके बाद बैक कर लेंगे। इसी टाइप के इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।